कठोपनिषद की दूसरी वल्ली के पंद्रहवें श्लोक में आचार्य यम ये बात कहते हैं कि क्योंकि मृत्यु एक समस्या है, मृत्यु अर्थात सदैव न रहना, तो उसकी औषधि क्या होगी? सीधी सी बात है, औषधि वही होगी जो इसके बिल्कुल विपरीत हो। किसी व्यक्ति के शरीर में कोई तत्व यदि कम हो जाता है, शुगर कम हो जाती है तो शुगर जैसी चीजें दी जाती हैं। किसी के शरीर में लवण का अंश कम हो जाता है तो लवण अर्थात नमक दिया जाता है। किसी के शरीर में अगर आयुर्वेद की दृष्टि से देखें तो वात पित्त कफ के रूप में वात कम हो जाता है तो वात बढ़ाने वाली औषधियां दी जाती हैं, पित्त कम हो जाता है तो उसी प्रकार की औषधि दी जाती है। इसी प्रकार से मृत्यु एक रोग है जो रोग नश्वर के कारण पनपता है, क्योंकि हमारा शरीर नश्वर है, आत्मा उस शरीर से जुड़ती है तो ये मृत्यु बार बार आती रहती है, ये रोग बार बार आता रहता है। तो इसका इलाज क्या है? तो कहते हैं इसका इलाज है जो नश्वर ना हो, जो अविनाशी हो। बस उसी अविनाशी को नाम लेकर के आचार्य यम समझा रहे हैं, ओम इति एतत्। वह ओम है, उस परमेश्वर का नाम ओम है, वही इस नश्वरता की औषधि है। जो उसे पा लेता है उसे नश्वर शरीर नहीं मिलता, और जो उसको पाने का प्रयास तक नहीं करते वो लगातार इस नश्वर शरीर में आते रहते हैं, जाते रहते हैं। यही बस मृत्यु है। इसलिए इस औषधि को पाने का प्रयास कर लेना चाहिए। और आगे सोलहवें श्लोक में कुछ इसी प्रकार की बातें आचार्य यम कहते हैं, एतद्ध्येवाक्षरम ब्रह्म एतद्ध्येवाक्षरम परम एतत् हि एव अक्षरम ज्ञात्वा यो यदिच्छति तस्य तत्। बिल्कुल वही बात कह रहे हैं कि मैं परमेश्वर को इसलिए तुम्हें नहीं बता रहा हूं कि परमेश्वर के प्रति मेरी कोई भक्ति है, कोई रुझान है, मेरा कोई पक्षपात है, पूर्वाग्रह है, या फिर मुझे बताना ही है, अच्छा बनना है, क्योंकि तुम्हारी दृष्टि में मुझे अपने आप को बड़ा धार्मिक सिद्ध करना है, इसलिए मैं तुम्हें ईश्वर का उपदेश दे रहा हूं। क्योंकि अधिकतर संसार में यही होता देखा जाता है। लोग परमात्मा की बात प्रायः इसलिए भी करते हैं कि उन्हें अच्छा समझा जाए, उन्हें धार्मिक समझा जाए, ताकि वो धार्मिक लोगों की श्रेणी में आ जाएं। जब भी उनके जीवन पर कोई कठिनाई आए, कोई समस्या आए, तो फिर धार्मिक समझ करके लोग उनकी सहायता के लिए आ जाएं, उनकी आवश्यकताओं को लोग धार्मिक समझ करके पूरा करने लगे। और उन्हें धार्मिक कब समझा जाएगा? जब वो भगवान जैसे किसी अस्तित्व के बारे में बात करेंगे, भगवान का उपदेश देंगे।
आचार्य यम का कहना है, मैं तुम्हें भगवान का उपदेश इसलिए बिल्कुल नहीं दे रहा हूँ कि मुझे तुम्हारे भीतर अपने प्रति श्रद्धा उत्पन्न करनी है, मुझे तुम्हारी दृष्टि में अपने को अच्छा सिद्ध करना है, धार्मिक सिद्ध करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। वो तो मेरा निजी मामला है, वो किसी भी व्यक्ति का निजी मामला है। मैं तुम्हें परमेश्वर का, ओम का उपदेश इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि उसमें एक गुण है, और वो गुण तीन बार अलग-अलग विशेषताओं के साथ आचार्य यम ने दोहरा दिया, और वह गुण है अक्षर। अक्षर अर्थात जिसका क्षय नहीं होता, अक्षर अर्थात जो कभी जर्जरित नहीं होता। संसार की सारी वस्तुएँ जर्जरित होती हैं, लोहा है जंग लग जाएगा, समाप्त हो जाएगा, कपड़ा है गल जाएगा, फट जाएगा, मिट्टी है, मिट्टी का बना घर है, आज नहीं तो सौ साल बाद, नहीं तो दो सौ साल बाद, नहीं तो हजार साल बाद वह भी जर्जरित हो जाएगा। इस जर्जर होकर के नष्ट होने की लगातार प्रक्रिया को ही क्षर होना बोलते हैं, क्षय होना बोलते हैं। और जिसमें यह प्रक्रिया ही नहीं होती, जो अलग है इस क्षय होने की प्रक्रिया से, जो काल से परे है, उसे कहते हैं अक्षर। और जैसा कि मैंने अभी कहा, हमारी समस्या है क्षय होना। हमारा डर ही है कि हमसे लगातार हमारा समय लगातार सिमटता जा रहा है, छिनता जा रहा है। हमारी और कोई समस्या नहीं। यद्यपि अगर संस्कारों की दृष्टि से देखें तो हमारे लिए ये वरदान भी है। अगर हम इस शरीर में रहते हुए अमर हो जाएँ तो हमारे सामने समस्याओं का पहाड़ खड़ा हो जाएगा। हम नहीं चाहते उन्हीं पुरानी जो बहुत अधिक रद्दी हो गई हैं, वही पुरानी स्मृतियाँ, वही पुराने संस्कार जो प्रदूषित हो चुके हैं, जिनका बोझ मैं और अपनी पीठ पर नहीं लादना चाहता, इन सब का बोझ मेरी पीठ पर लदा हुआ है। और ये बोझ लाद करके कोई व्यक्ति अमर होना चाहे, इससे बड़ी मूर्खता की बात और क्या होगी। इसीलिए तो नचिकेता ने मना कर दिया था, मैं शरीर में रहते हुए अमरता नहीं चाहता। आचार्य यम ने जब उसके सामने कुछ लालच और लोभ फेंके थे कि तू जितना चाहे जी ले, नचिकेता ने स्पष्ट कहा था कि जब तक मैं शरीर में रहूँगा चलेगी तो तेरी, और इस शरीर को लेकर के अमर होना ये तो बहुत ही मूर्खता वाली बात है। अपने सड़े गले संस्कारों के गट्ठर को कंधे पर ढोते रहना ये तो मूर्खता की बात है।
क्षमा कीजिएगा। इसलिए आचार्य यम का दिया हुआ प्रस्ताव नचिकेता ठुकरा देते हैं और इसीलिए आचार्य यम अब उपदेश करते हैं। वो कहते हैं कि अगर तुम्हें शरीर नहीं चाहिए तो तुम्हें अक्षर का उपदेश करते हैं। एतत् ही एव अक्षरम ब्रह्म। जिस ओम, जिस परमेश्वर के बारे में मैंने तुम्हें कहा है, ये तुम्हारी मृत्यु नाम की बीमारी की औषधि है, क्योंकि ये एतत् ही एव अक्षरम, ये अक्षर ही ब्रह्म कहलाता है। मैं ब्रह्म का उपदेश ही इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि वो अक्षर है। एतत् ही एव अक्षरम परम, और यही अक्षर परम है। परम है अर्थात अंतिम है। परम अर्थात इसके बाद कुछ नहीं। परम अर्थात तुम्हारा लक्ष्य है, जहाँ तुम जाना चाहते हो, वो तुम्हारी डेस्टिनेशन है, वो तुम्हारी यात्रा का अंतिम पड़ाव है। परम, इससे परम कुछ नहीं। तुम जो बेहतर बेहतर का चुनाव कर रहे हो जीवन में, हर क्षण तुम किसी अच्छे का चुनाव कर लेते हो। कपड़ा चुनते हो तो अच्छा चुन लेते हो, दो में से एक बेहतर चुन लेते हो। इसी प्रकार से भोजन आपका, आपके पास कई प्रकार का हो तो आप बेहतर भोजन चुनते हो। इसी प्रकार से इस बेहतर और अच्छा और अच्छा और अच्छे की श्रृंखला में सबसे अच्छा क्या? तो वो कह रहे हैं उस सबसे अच्छे को ही तो परम कहा जाता है। एतत् ही एव अक्षरम परम, ये अक्षर नाम की औषधि, मृत्यु से बचाने वाली औषधि ही परम है। ये अंतिम है, सर्वश्रेष्ठ है, उत्तम है। और इसलिए एतत् ही एव अक्षरम ज्ञात्वा, इसलिए इस एक अक्षर को जान करके, इस संजीवनी का पता लगा करके, यो यत इच्छति तस्य तत्, फिर जो जैसा चाहता है, जो व्यक्ति जिस वस्तु की कामना करता है उसे वह मिल जाता है। बात थोड़ी सी अटपटी लग सकती कि जो व्यक्ति जैसा चाहता है उसे वैसा मिल जाता है। अगर आत्माएँ संसार चाहेंगी तो क्या उसे संसार मिल जाएगा? आचार्य हम कहते हैं कि व्यक्ति चाहता क्या है? व्यक्ति इंद्रियों का सुख चाहता है, इंद्रियों के सुख के लिए संसार बना है। कह रहे हैं कि ऐसा ही सुख और इससे भी अच्छा सुख परमात्मा को जानने के बाद मोक्ष जैसी परिस्थिति में मिलता है। क्योंकि हमें याद करना चाहिए सत्यार्थ प्रकाश के नवें समुल्लास में दिया गया उपनिषद का वह प्रकरण, छांदोग्य उपनिषद का, जिसमें उपनिषद कहती है कि जो व्यक्ति मोक्ष में जाता है वो सुख का उपभोग कैसे करता है।
भला वो देखता, सुनता, समझता कैसे होगा? वो तो बेचारा आज की भाषा में कहें तो वैसे तो दिव्यांग कहा जाता है, जिस व्यक्ति का कोई एक अंग कम होता है। प्राचीन काल में उसको अपंग कहा जाता था। तो वो व्यक्ति तो बेचारा अपंग हो जाएगा। मुक्ति में उससे आँखें छीन ली जाएँगी, मुक्ति में उसके कान नहीं होंगे, मुक्ति में उसकी त्वचा नहीं होगी, मुक्ति में बेचारा ना बोल पाएगा, ना चल पाएगा, ना छू पाएगा, भला कैसा सुखी हो पाएगा वो? तो उपनिषद समझाती हुई कहती है कि संसार में जीते हुए जिन इंद्रियों से हम संसार का उपभोग करते हैं, वही उपभोग मोक्ष में कर सकते हैं, बस वो संसार का उपभोग नहीं होगा। तो फिर प्रश्न उठा कि इंद्रियाँ तो है नहीं, उपभोग करेंगे कैसे? तो वहाँ उत्तर दिया कि ये जो इंद्रियाँ संसार से सुख ले पा रही हैं, इन इंद्रियों के पीछे आत्मा की शक्तियाँ काम कर रही हैं। अगर आत्मा में देखने की शक्ति ना हो तो आँख में भला क्या सामर्थ्य के वो किसी एक तिनके भर को भी देख ले। अगर हमारी आत्मा में सुनने का सामर्थ्य ना हो तो भला कान सुन कैसे पाएँगे? अगर आत्मा में बोलने का सामर्थ्य ना हो, अपनी बात को प्रकट करने का सामर्थ्य ना हो, तो वाणी नहीं बोल पाएगी। क्योंकि ये जो इंद्रियाँ हैं ये तो प्रकृति की देन है और प्रकृति अपने आप में कोई निर्णय नहीं कर पाती कि क्या करना है। इसलिए जो हो रहा है वो आत्मा की शक्तियों से हो रहा है। अर्थात हम देख रहे हैं, बोल रहे हैं, सुन रहे हैं, सब कुछ आत्मा की शक्तियाँ हैं। वो शक्तियाँ तो मोक्ष में भी रहती हैं। अपनी इन्हीं मौलिक शक्तियों से आत्मा देखता भी है, सुनता भी है। जैसे परमेश्वर को कहा गया है, सहस्र शीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात सबभूमिम सर्वतः प्रत्वात्यतिष्ठत दशांगुलम। भगवान की सौ आँखें हैं, सौ हाथ हैं, सौ सिर हैं। भगवान की हजार हाथ हैं, हजार आँखें, हजार सिर हैं। भगवान की असंख्य आँखें हैं, असंख्य हाथ हैं, असंख्य सिर हैं। हमारी सामर्थ्य सीमित है, परमेश्वर की असीमित है। वहाँ सहस्र शब्द का अर्थ हजार नहीं है, अनंत है, असीमित है। इसलिए जब कोई व्यक्ति, जब कोई आत्मा इन इंद्रियों से, तुच्छ इंद्रियों से छूट करके मोक्ष की ओर जाता है, तो वो अपनी मौलिक शक्तियों का उपभोग, उप, उपयोग करके पूरे संसार की जो जो सुख होते हैं वो सारे सुख उसके लिए तुच्छ हो जाते हैं, चुटकियों के खेल हो जाते हैं। इसलिए कहना है यो यदिच्छति तस्य तत्, जिस व्यक्ति को जो चाहिए उसे मिल जाता है।
नचिकेता को संसार में रहते हुए नहीं चाहिए, क्योंकि संसार में रहते हुए सीमित मिलेगा, ब्रह्म को जानने के बाद असीमित मिलेगा। इसलिए उस ब्रह्म जिसको अक्षर कहते हैं, उस परम सबसे श्रेष्ठ सबसे उत्तम जिसको अक्षर कहते हैं, उस अक्षर को जानना ही सबसे आवश्यक है, क्योंकि वो अक्षर ही क्षर की औषधि है, वो अमृतत्व ही मृत्यु मृत्युलोक की औषधि है। इसलिए स्पष्ट सा आचार्य यम का हमारे लिए संकेत है, उपनिषदों का हमारे लिए स्पष्ट सा संकेत है कि आपको औषधि खोजनी। आगे सत्रहवां श्लोक कहते हैं, एतदालंबनम श्रेष्ठम एतदालंबनम परम एतदालंबनम ज्ञात्वा ब्रह्मलोके महीयते। ब्रह्मलोक अर्थात परमेश्वर का लोक, परमेश्वर का लोक अर्थात वो किसी नगर में रहता हो, वो किसी स्थान किसी तंबू में रहता हो, ऐसा तो नहीं है, लेकिन परमेश्वर के सामर्थ्य जिस सूक्ष्मता में काम करते हैं, परमेश्वर की शक्तियाँ जिस स्तर पर जाकर के काम करती हैं, उस स्तर पर आत्मा को पहुँचा देना ही ब्रह्म का लोक है। जैसे हम कहते हैं फिजिक्स में एक विभाग है जिसको हम क्वांटम फिजिक्स कहते हैं। फिजिक्स की वो शाखा जिसे क्वांटम फिजिक्स कहते हैं, तो कहते हैं कि हम अगर उसमें काम कर रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि क्वांटम फिजिक्स नाम का कोई कमरा है उसमें जाकर के बैठते हैं और तब हम उस पर रिसर्च करते हैं। नहीं, ये क्वांटम्स तो हर जगह है, जहाँ मैं और आप बैठे हैं वहाँ पर भी हैं। लेकिन जब हमारी बुद्धि, जब हमारी खोज सूक्ष्म होते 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 क्वांटम के स्तर पर आ जाती है, उसे कहते हैं क्वांटम फिजिक्स। ये व्यक्ति कहाँ पर, ये किस क्षेत्र में काम कर रहा है, तो कहा जाता है अच्छा ये रॉकेट साइंस में काम कर रहा है। तो रॉकेट साइंस में काम कर रहा है मतलब रॉकेट साइंस कोई दुनिया से अलग वस्तु है, दुनिया के किसी एक कोने का विज्ञान है, ऐसा नहीं। हर स्थान पर वो सारी के सारे नियम मौजूद हैं प्रकृति के, बस जो व्यक्ति उनकी गहराई में जाकर उन्हें खोज लेता है उसे कहा जाता है कि ये इस क्षेत्र में काम कर रहा है। ऐसे ब्रह्मलोक कोई ऐसा लोक नहीं है कि जिसका कोई अलग कक्ष हो, ब्रह्मलोक कोई ऐसा स्थान नहीं है जैसा स्वर्ग जैसी कल्पना लोगों ने कर रखी है, या क्षीर सागर हो या चौथा सातवां आसमान हो, ऐसी कोई भी जगह, ऐसा कोई भी स्थान ब्रह्मलोक नहीं कहलाता। तो ब्रह्मलोक क्या है? ब्रह्मलोक सूक्ष्मता का वो स्तर है जब हम इस भौतिक दिखने वाले जगत से थोड़ा सा गहरी बात समझने लगते हैं। जब हम प्रकृति के मूल जिसको हम तन्मात्रा कहते हैं उनको समझने लगते हैं। फिर जब उससे भी गहरे उतरते हैं तो हम मूल प्रकृति के स्तर पर जाते हैं, और जब हम इस प्रकृति के स्तर को भी छोड़ करके परमात्मा को, जो कि और सूक्ष्म है, उसे समझने का प्रयास करने लगते हैं, उसे कहा जाता है ब्रह्मलोक। लोक अर्थात स्थान तो हर वस्तु में है, जहाँ हम बैठे हैं वहीं पर ब्रह्मलोक है, पर फिर भी हम ब्रह्मलोक में नहीं हैं। ठीक वैसे ही जैसे हम क्वांटम के बीच में घिरे हुए हैं, क्वांटम्स प्रकृति के कण हर स्थान पर हैं, पर फिर भी हम क्वांटम फिजिक्स में काम नहीं कर रहे हैं। क्यों? हमारी पकड़ नहीं है वहाँ तक। क्यों? क्योंकि हमारी बुद्धि वहाँ तक काम नहीं कर पा रही है, हमारा सोचने समझने का स्तर वहाँ तक नहीं है। जिस व्यक्ति का स्तर उन क्वांटम्स को समझने का हो जाता है वो उस क्षेत्र में काम करने लग जाते हैं। जो व्यक्ति ब्रह्म को समझने लग जाता है, बड़ा कठिन काम है, बहुत आसान नहीं है जितना मैं कह रहा हूँ, जितना उपनिषद में सरलता से शब्दों में लिख दिया गया है उतना सरल नहीं है। परिश्रम लगता है, त्याग लगता है, उस त्याग के बाद कोई वहाँ तक पहुँच पाता है। यानी हमें उथली चीजों को छोड़ना पड़ता है, जिसके लिए उपनिषद कह भी रही है एतद आलंबनम श्रेष्ठम, सहारा लीजिए, बिना सहारे के तो कुछ कर ही नहीं पाएँगे। लेकिन सहारा किन चीजों का? उथली चीजों का कि थोड़ी गहरी, थोड़ी सूक्ष्म वस्तुओं का। मैं ठीक वैसे ही उदाहरण दूँगा जो बचपने और बड़े होकर के थोड़ा अंतर एक हमारे जीवन में आ जाता है। बचपन में हम सुखी होने के लिए सहारा किन वस्तुओं का लेते हैं, और जब थोड़े बड़े हो जाते हैं तब हम सुखी होने के लिए किन वस्तुओं का सहारा लेने लगते हैं। एक आयु होती है जब हमें व्यक्ति की आवश्यकता बहुत कम होती है, जब हमें लगता है कि हमें व्यक्ति की क्या आवश्यकता, हमें तो बस खाना समय पर मिल जाए, कपड़े भोजन समय पर मिल जाए, हमें घर मिल जाए, उतना पर्याप्त है। क्योंकि शरीर बढ़ रहा होता है, शरीर की ग्रोथ हो रही होती है, और इस विकसित होते शरीर में जैसे जैसे हम धीरे धीरे बढ़ते हैं तो शरीर को किसी और की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि शरीर में कुछ आ रहा है, लगातार आ रहा है, लगातार ऊर्जा भर रही है, तो व्यक्ति अपने अंदर से ही प्रसन्न रहता है, अपने अंदर से ही पता नहीं क्यों उसे अच्छा अच्छा अनुभव होता है। लेकिन एक समय ऐसा आता है जब सुखी होने के लिए आलंबन बदलना पड़ता है। एक आयु ऐसी आती है जब सुखी होने के लिए आपको किसी व्यक्ति की आवश्यकता पड़ती है, अपने जैसी एक आत्मा की आवश्यकता पड़ती है। जब हमें लगता है कि नहीं, अब सुख का अर्थ है अपने विचारों को किसी से बांट पाना, अपने सुख और दुख में किसी को साझीदार बना लेना। आलंबन बदल गया, आयु बदली, आवश्यकता बल्कि बदली, आलंबन बदल गया, सहारा बदल गया सुखी होने का।
और यही सहारा कुछ दिनों बाद, 10-20 वर्ष बाद फिर बदल जाता है। जब लगता है कि अब किसी एक व्यक्ति की आवश्यकता नहीं है, अब तो आवश्यकता है हर प्राणी के साथ में आत्मा जैसा व्यवहार करने की। जब हम इस स्तर पर पहुँच जाते हैं कि हम हर प्राणी को, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो, उस प्राणी की आत्मा से अपने आत्मा को मिला करके और तब सुखी होने लगते हैं। मैं कल एक विचार विमर्श कर रहा था, अभी हमारी कक्षा से जुड़ी होंगी माता ज्योत्सना जी, मैं उनसे एक छोटा सा विचार विमर्श कर रहा था। जब हम गुरुकुल में पढ़ा करते थे तो एक बहुत बुरी आदत विद्यार्थियों में थी, सब में नहीं पर अधिकतर विद्यार्थियों में थी, सब में भी हो सकती थी, लेकिन जो वो अधिकतर विद्यार्थी थे वो उस काम को संभाल लेते थे, इसलिए दो या तीन विद्यार्थियों को करने की आवश्यकता नहीं पड़ती थी। ऋषि उद्यान जहाँ हम रहते हैं वहाँ आश्रम में जानवर बहुत आते हैं, जानवर अर्थात कुत्ते आ जाते हैं, श्वान आ जाते हैं बाहरी दरवाजे से, कई बार यज्ञशाला की किसी घास में शौच आदि कर देते हैं, या फिर कई बार इधर उधर टहलते ही रहते हैं। तो एक आदत पड़ गई थी कि जहाँ भी श्वान दिखाई दें, डंडा उठा करके उसके पीछे दौड़ते थे, उसे मारते थे, भगाते थे। कई बार तो लाठी फेंक कर मारते थे, पत्थर फेंक कर मारते थे, कभी वो लगता था उसे, चिल्लाता हुआ भागता था, और लग जाए तो बड़ी प्रसन्नता होती थी, हमारा निशाना लग गया, श्वान डर करके भाग गया, अब ये नहीं आएगा। हालाँकि उनका आना कभी रुका नहीं, पर पता नहीं क्यों ऐसा आज लगता है कि वो डंडा फेंक कर मारते वक्त उस समय कुत्ते को भगाना कम और निशाना लग जाए, उसे चोट पहुँचे, ये अधिक उद्देश्य हुआ करता था भीतर। अगर निशाना चूक गया, उसको नहीं लगा, फिर भी वो भाग गया, तो एक संतोष सा नहीं होता था, ऐसा लगता था कुछ अधूरापन रह गया है। और ये स्वभाव लगभग गुरुकुल के हर विद्यार्थी का था, क्योंकि या तो बताया गया था या स्वयं में पनप गया था कि हमें श्वान को यहाँ आश्रम में नहीं आने देना, और उसमें एक मनोरंजन सा बन गया था, बस मारना है, उठाना है, फेंकना है, चोट पहुंचानी है। आज जब हम उसी स्थिति को देखते हैं, जब आज भी मैं वहीं रहता हूँ, आज भी जब मैं श्वान को आते जाते देखता हूँ, तो कभी मन में नहीं आता कि कोई पत्थर उठा करके फेंका जाए, कोई मन में नहीं आता कोई डंडा उठाकर फेंका जाए, मन में यह भी नहीं आता कि ये ऋषि उद्यान में प्रवेश ना करें, क्योंकि एक बात अब समझ में आ गई है, ये बेचारे जानबूझकर प्रवेश नहीं करते, चोरी नहीं करनी है इनको, ये बस कुछ ढूंढते हैं, कुछ खाने को मिल जाए, बैठने के लिए कोई स्थान मिल जाए, सर्दियों में जहाँ गर्माहट हो, गर्मियों में जहाँ थोड़ी सी ठंडक हो, ऐसा कोई स्थान, थोड़ा सा भोजन, कुछ ऐसा मिल जाए, बस उसकी खोज में लगातार घूमते रहते हैं।
क्योंकि वो मनुष्यों के बीच में ही रहते हैं। जब भी उनको भगाया जाता है, उनको नहीं पता कि तुम्हें क्यों भगाया जा रहा है। तो एक आज ग्लानि होती है उस समय को सोचकर भी, और ऐसा भी लगता है कि देखो विचार जब बदलते हैं ना धीरे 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 धीरे, हम जब बचपन में सोचते थे कि मंच पर बैठ करके प्रतिदिन आचार्य लोग भाषण दे देते हैं, हमारे पल्ले नहीं पड़ता, ये तो बड़ी अव्यावहारिक बातें कर रहे हैं, हमारी समझ में ही नहीं आ रही है, सर के ऊपर से जा रही हैं। आज वही बातें लग रही हैं कि बिल्कुल ठीक थी, वही बातें लग रही हैं कि बड़ी काम की थी। जो विचार उस समय किसी काम के नहीं लगते थे, आज वो बहुत धीरे धीरे समझ में आलंबन बदल गया है। पहले सुखी होने के लिए हम दूसरे को पीटना उचित समझते थे, कष्ट पहुंचाना उचित समझते थे, सहारा ये लिया हुआ था सुखी होने का। आज हमारा सहारा बदल गया है। आज हम उसे कुछ खिला करके, उसे कोई अनुकूल परिस्थिति दे करके आज अपने आप को सुखी अनुभव करते हैं। और ये आप और हम अपने जीवन में अंतर अनुभव करते होंगे कि एक बदलाव जीवन में आ जाता है आयु के साथ। हमारे आलंबन, हमारे सहारे बदलते चले जाते हैं। जैसे जैसे हम समझदार होते चले जाते हैं, मैच्योर होते चले जाते हैं, हमारा सहारा बदल जाता है। युवावस्था में पैसा बहुत चाहिए होता है, बहुत पैसा, ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, ये भी और चाहिए, और चाहिए। और कई बार तो हम पैसे को ही सबसे ऊपर रख लेते हैं, हम धन को लक्ष्य बना लेते हैं कि इतना धन हमारे पास हो ही हो तब हम कुछ करेंगे। बचपन में या युवावस्था जब प्रारंभ होती है तब हम सोचते हैं मैं बहुत बड़ा व्यक्ति बन जाऊंगा या मैं बहुत अच्छे काम करूंगा, लेकिन कब? जब मेरे पास इतना पैसा आ जाएगा। मेरे पास इतना पैसा होता तो मैं पता नहीं क्या करता, मेरे पास ये हो जाता तो मैं पता नहीं क्या कर लेता, ये कर लेता, वो कर लेता, पचास समस्या हमारी योजनाएं चलती हैं। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते चले जाते हैं और पैसा आ जाता है तो एक भाव मन में धीरे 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 घर करने लगता है कि जब सोचा था इतना धन हो जाएगा तो मैं संभवतः अपने आप को बहुत अच्छा अनुभव करूंगा, लेकिन लग रहा है कि परिस्थिति वैसी की वैसी ही है। तो अब हम धन के अतिरिक्त कुछ और खोजना प्रारंभ कर देते हैं। धन है, उसे धन को छोड़ना नहीं चाहते, व्यर्थ गंवाना नहीं चाहते, लेकिन ऐसा लगता है कि धन रहे पर फिर भी शांति किसी और वस्तु में, फिर उसकी तलाश करते हैं। फिर लगता है दिनचर्या में शांति है, प्रातःकाल उठो सवेरे, उठ करके थोड़ा टहलो, ध्यान करो, उसके बाद एक अच्छा सा भोजन हो जाए, तो ये ये दिनचर्या हमारे लिए सुख का आलंबन बन जाती है।
और जब ये दिनचर्या भी काम नहीं आती तो फिर लगता है कि बस अब तो कोई सत्संग मिल जाए जहाँ पर भजन करने के लिए शांत एकांत स्थान हो। यानी मेरे जैसे मेरे विचारों के लोग हों जो आराम से भजन करते रहें, कुछ अच्छा सुनते रहें, कुछ स्वाध्याय करते रहें। ये जो आलंबन हमारे बदल रहे हैं ना, इन बदलते आलंबनों में अंतिम आलंबन क्या? ये बदलते रहेंगे। कब तक बदलते रहेंगे? जब तक परम आलंबन को नहीं पा लेते हम लोग। बस उसी के लिए ये श्लोक है, उसी के लिए यह विचार है, एतदालंबनम श्रेष्ठम। अच्छा और अच्छा चुनने की इस प्रक्रिया में सुखी होने के सहारे ढूंढते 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 अंतिम सहारा यदि कहीं मिल पाएगा तो वो कह रहे हैं कि संसार की संचालक शक्ति जिसे हम ओम ब्रह्म या परमेश्वर कहते हैं, जिसे अक्षर कहा गया है अभी, जो कभी मरती नहीं है, जो मृत्यु की दवाई है, बस वही एतत् आलंबनम परम, वही आलंबन सबसे अंतिम है, जहाँ जाकर आपको रुकना पड़ेगा, जिसके बाद कोई आलंबन लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। वही आलंबन सबसे अच्छा है और वही आलंबन सबसे अंतिम भी है। उसके बाद न तो कोई इच्छा होगी कोई और आलंबन खोजने की, और हाँ उसके बाद कोई आलंबन मिलेगा भी नहीं, वो सबसे अंत में बैठा आलंबन। एतदालंबनम ज्ञात्वा, इस आलंबन को जानकर, इस आलंबन को स्वीकार करके ब्रह्मलोके महीयते, ब्रह्मलोक में व्यक्ति जाता नहीं है, कह रहे हैं महीयते। महीयते मतलब बड़ा बन जाता है, जो बनने की उसकी इच्छा थी वैसा बन जाता है, उसमें महत्व आ जाता है, महानपना आ जाता है। परमेश्वर महान है, ये भी महान बन जाता है। चीनी मीठी है, शक्कर मीठी है, खा करके व्यक्ति भी अंदर से अपने आप की में मिठास अनुभव करने लगता है। ठीक वैसे ही ब्रह्म क्योंकि महान है, ब्रह्म क्योंकि बड़ा है, ब्रह्म का सामर्थ्य बड़ा है, जब उसे स्वीकार करके आत्मा अपने आप को भी महान अनुभव करने लग जाता है तो कह रहे हैं मर्त्य लोक का आना जाना छूट जाता है, ब्रह्मलोके महीयते। इसलिए कुछ बड़ी उपलब्धि मिल जाना ही दुख के समाप्त होने का सूचक है। यानी कि दुख का समाप्त होना और सुख का आना, ये कोई दो अलग-अलग चीजें हैं ही नहीं। मेरा एक विचार बहुत दिनों से अपने मन में था भी, और जब न्याय दर्शन हम पढ़ रहे थे तब भी उसके कुछ संकेत मिले। हमें लगता है कि हमें सुख को पाना है, सुख कुछ अलग है। मेरा विचार है नहीं, सुख को पाना कोई उद्देश्य नहीं होता।
आत्मा स्वयं में, अपने आप में सुखी होने की सामर्थ्य रखता है। भाई आत्मा और परमात्मा अगर आप सूक्ष्मता के स्तर पर देखें तो कोई अलग अलग थोड़ा ही है। परमात्मा कभी आत्मा से अलग हुआ ही नहीं। अगर आप तथ्यात्मक दृष्टि से, शास्त्रीय दृष्टि से विचार करेंगे तो आत्मा कभी परमात्मा से अलग न था, न है, न कभी होगा। यानी कि आत्मा सुख के सदैव निकट है, संपर्क में है, न कभी अलग था, न कभी है, न होगा। त्रैतवाद के अंतर्गत आत्मा अलग है, परमात्मा अलग है। आत्मा सुख स्वरूप है, मतलब आत्मा वो जो परम आत्मा है, परमात्मा सुख स्वरूप है, आत्मा को सुख की तलाश है। तो वो परमात्मा जो सुख स्वरूप है वो आत्मा के पास कब है और कब नहीं है? तो सदैव पास में है। यानी सुख तो आत्मा के साथ साथ चल रहा है। मैं जहाँ जहाँ जा रहा हूँ वहाँ वहाँ सुख है। तो फिर समस्या किस बात की है? समस्या है दुख के बंधनों को छोड़ने की। दुखों का बंधन छूटना ही सुख का अनुभव है अपने आप। इसलिए प्रयास सुख को पाने का कम और बंधनों को तोड़ने का होना चाहिए। सुख तो सर्वत्र फैला हुआ है। कह रहे हैं ब्रह्मलोके महीयते, वो महानता स्वयं मिल जाएगी। एतद आलंबनम ज्ञात्वा ब्रह्मलोके महीयते। सुख जो हर स्थान पर फैला हुआ है वो हर स्थान पर फैला हुआ सुख केवल एक तरीके से मिल सकता है, उसकी चाबी केवल मात्र एक है, परमात्मा को, ब्रह्म को जानना, उस सहारे को स्वीकार करना। धीरे धीरे एक एक भौतिक सहारा छोड़ते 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 अंतिम सहारे को स्वीकार करना, बस यही सुख सुख का एकमात्र कारण है। और इसके बाद में आत्मा और परमात्मा की कुछ विशेषताएँ उपनिषद बताना प्रारंभ करती है, और ये विशेषताएँ आपको गीता के कुछ श्लोकों से मिलती जुलती मिलेगी। जैसे गीता में श्लोक आता है, न जायते म्रियते वा कदाचिन नायम भूत्वा भविता वा न भूयः अजो नित्यः शाश्वतो यम पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे। कठोपनिषद कहती है, न जायते म्रियते वा विपश्चित नायम कुतश्चित न बभूव कश्चित अजो नित्यः शाश्वतो अयम पुराणः न हन्यते हन्यमाने शरीरे। बहुत मिलता जुलता श्लोक है। या बल्कि मैं यूँ कहूँ कि उपनिषद क्योंकि वेद से जुड़ी हुई है, उपनिषद क्योंकि प्राचीन है, तो उसी उपनिषद के विचार को आचार्य व्यास ने, महर्षि व्यास ने गीता के उस विचार के अंतर्गत जो कि श्री कृष्ण ने अर्जुन को दिया था, वो अर्जुन का को दिया गया अपना निजी विचार नहीं था श्री कृष्ण का। आपको ये शैली ऋषि दयानंद की बातों से समझ में आएगी। जब ऋषि दयानंद कहते हैं मेरा अपना नया मत चलाने का इतना सा भी उद्देश्य नहीं, बल्कि जो मेरे से प्राचीन ऋषि महर्षि विद्वान सज्जन बुद्धिमान लोगों ने कुछ नियम व्यवस्थाएँ खोजी हैं वेद में से, बस उन्हीं व्यवस्थाओं को आप तक पहुंचाना जो कि मुझे सही अनुभव लगी। वो व्यवस्थाएँ जो परमात्मा ने वेद में दी हैं, वो व्यवस्थाएँ जो वेद से ऋषियों ने जानी हैं, बस उन्हीं व्यवस्थाओं को, उन्हीं मार्गों को, उन्हीं रास्तों को आप तक पहुंचाना ये मेरा दायित्व है। तो महर्षि तो स्पष्ट घोषणा करके कहते हैं मेरा अपना कोई विचार ही नहीं है, मैं तो अच्छे लोगों के विचारों को ही आप तक पहुँचा रहा हूँ। ऐसे ही जिस समय व्यास जी ने श्री कृष्ण के मुख से अर्जुन को कुछ उपदेश दिलवाए, या श्री कृष्ण ने अर्जुन को जो उपदेश दिए उन्हें अपने शब्दों में जब व्यास जी ने लिखा, तो वो ऐसा नहीं था कि श्री कृष्ण या व्यास जी का अपना निजी विचार था, एकदम नया विचार था ना, ऐसा कभी होता ही नहीं है। दुनिया का कोई विचार सर्वथा नया नहीं होता, एकदम फ्रेश, एकदम नया, एकदम अभी निर्मित हुआ विचार, दुनिया में ऐसा कोई विचार ही नहीं जिस विचार को आप अपने से पहले किसी साहित्य में न देखें। मैं बड़ी सुंदर सी पंक्ति पढ़ रहा था एक साहित्यकार की कि पुस्तकों को पढ़ने का एक लाभ और एक हानि दोनों होती है। वो कहते हैं पुस्तकों को पढ़ने का सबसे बड़ा लाभ ये होता है कि आपके भीतर कुछ भर जाता है और जब भी कोई समस्या आती है तो आपके पास कोई ना कोई समाधान होता है, क्योंकि आपने कहीं ना कहीं कोई समाधान पढ़ा होता है। तो आप इधर उधर नहीं देखते कि अरे किससे पूछूँ, क्या करूँ, कैसे इस समस्या से बाहर निकलूं, कैसे अपने को समझाऊं। अपने को समझाने के लिए आपके पास पर्याप्त वाक्य होते हैं। कोई आए मुझे समझा दे, कोई आए और मुझे इस परिस्थिति से निकाल दे, इस तनाव की परिस्थिति से, इन कठिनाइयों से मुझे कोई रास्ता बताए। तो आपके पास पहले से ही इतनी पंक्तियाँ, इतने उपदेश, इतने समाधान यहाँ भरे पड़े होते हैं किताबों को पढ़ पढ़ के, पढ़ पढ़ करके, कि अगर कोई समझदार व्यक्ति हो और थोड़ा धैर्यशाली हो, धीर हो, तो वो अपने आप अपने भीतर से समाधान की आवाजें कानों में गूंजने लगेंगी, क्योंकि वो पढ़ी हुई हैं, कहीं सुनी हुई हैं।
ये तो होता है लाभ, लेकिन वो कह रहे हैं हानि भी बहुत होती है। तो हानि क्या होती है? तो कह रहे हैं कि जो हम नया सोचते हैं, कभी बैठे हैं और बैठे बैठे कोई नया विचार मन में आ जाता है तो बहुत प्रसन्नता होती है। ऐसा लगता है कि मैंने आज कुछ नया सोचा है। फिर आप अपने मित्र को बताना चाहते हो, अपनी बात को किसी मंच से लोगों को साझा करना चाहते हो, अपने शिष्यों को बताते हो, अपने बच्चों को बताते हो कि देखो ये नई सूझ मुझे आई है। लेकिन जैसे आप कभी दस पाँच दिन बाद किताब पढ़ने का यदि अभ्यास है, रुचि है, तो किताब पुस्तक पढ़ रहे होते हो और आपको अपना वो विचार पुस्तक में पहले से लिखा मिल जाता है, सदैव आपके साथ ऐसा हो गई। तब ये लगता है कि अरे इतना भी महान नहीं हूँ मैं कि मैंने कुछ नया खोज लिया है, ये तो मेरे से पहले पता नहीं कितने लोगों ने खोज रखा है। सिद्धांतों से संबंधित, दर्शनों से संबंधित बहुत सारे विचार मेरे मन में भी चलते थे और मुझे लगता था ये तो मेरी अपनी नई खोज है। लेकिन जैसे जैसे हम पुस्तकों को पढ़ने लगे, पता चला अरे ये तो स्वामी सत्यप्रकाश जी ने हमसे पहले लिख रखा है, अरे ये तो उनके पिताजी ने हमसे पहले लिख रखा है, गंगा प्रसाद उपाध्याय जी ने पहले से लिख रखा है, अरे ये बात तो ऋषि दयानंद ने ही पहले से लिख रखी है, अरे ये तो रघुनंदन शर्मा जी ने पहले से लिख रखी है। दो तीन विचार मेरे सामने ऐसे आए, जैसे लोग कहते थे कि वेद में अश्लील शब्द हैं, गालियाँ लिखी हुई हैं। तो उस समय मेरे मन में आता था कि गाली और अश्लील शब्द होता क्या है? अरे अश्लील और श्लील शब्द कुछ होते ही नहीं है। अब मान लीजिए रिश्ते में साला शब्द है, वो गंदा थोड़ी होता है, हमने उसे गंदे रूप में बोलना प्रारंभ कर दिया है। ऐसे दुनिया की हर क्रिया और हर शब्द गंदा थोड़ा ही होता है, हमने उसे गंदे रूप में प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया है। तो बस उसके भाव लोग उन्हीं बुरे अर्थों में लेने लगे। तो ये विचार हमारे मन में चला करता था। देखा स्वामी सत्यप्रकाश जी ने पुस्तक लिख रखी है, क्या वेदों में अश्लीलता है? तो पता चला कि ये बात तो हमसे पहले उन्होंने लिख रखी है। हमें लगा ए इतने महान नहीं है हम कि हम कुछ नया सोच सकें। ऐसी एक विचार मन में चला करता था कि जैसे शब्दों के अर्थ होते हैं वैसे अक्षरों के भी अर्थ होने चाहिए, हर अक्षर का कोई ना कोई अर्थ होना चाहिए। तो लगता था कि ये मेरी अपनी सूझ है, ये मेरी अपनी सोच है। रघुनंदन शर्मा जी की पुस्तक वैदिक संपत्ति पढ़ी तो उसमें पहले से उन्होंने लिख रखा है, हमसे पचास साल पहले लिख दिया उन्होंने, तो पचास साठ सत्तर साल पहले कि भाई ऐसा ऐसा होता है, अक्षरों के भी अर्थ होते हैं, और लिख और दिया, अर्थ बता भी दिए कि अ का ये अर्थ होता है, ई का अर्थ ये होता है, उ का अर्थ ये होता है, हर एक अक्षर का अर्थ लिखा उन्होंने। तो मुझे लगा कि तुम तो बहुत लेट चल रहे हो, कोई नई खोज नहीं है तुम्हारी, सब तुमसे पहले किसी ने सोच लिया है।
जब हम पुस्तकें पढ़ते हैं तो ये हमें सोचने को मिलता है कि हमारे विचार इतने भी नए नहीं हैं जो हम सोच रहे थे। इसलिए कोई विचार दुनिया का सर्वथा नया नहीं होता। वो या तो आपको ऋषियों की लिखी किसी पुस्तक में मिल जाएगा, या उन ऋषियों ने जहाँ से वो विचार लिए हैं उस वेद में कहीं पर मिल जाएगा, पर कुछ नया बिल्कुल नहीं। इसलिए जब हम देखते हैं कि उपनिषद में जो श्लोक है वही श्लोक आपको गीता में लिखे मिलेंगे, लगभग लगभग एक जैसे ही। जैसे कुर्वन् नेवेह कर्माणि जिसे विशेष शतम समाह, और फिर आपको ऐसा ही श्लोक गीता में देखने को मिलता है कर्मण्येवाधिकारस्ते, तो आपको लगता है कि गीता में इसकी बात लिखी है उपनिषद की, या उपनिषद में गीता की बात लिखी है। कालक्रम की दृष्टि से देखें तो उपनिषद की परंपरा प्राचीन परंपरा है, पर यहाँ पर छोटा बड़ा सिद्ध करने की बात नहीं है। यहाँ पर बात यह है कि उपनिषद में भी वेद से आए हैं विचार, तो इसलिए जो विचारों का प्रवाह है उसी को योग दर्शन में महर्षि पतंजलि, महर्षि पतंजलि ने बड़े सुंदर तरीके से समझाया। जब उन्होंने लिखा स एषः पूर्वेषामपि गुरुः काले नानवच्छेदात, परमात्मा गुरुओं का भी गुरु है। यानी जो कुछ मैं सीख रहा हूँ या मेरे मन में नया आ रहा है वो गुरुजी ने पहले बताया हुआ है, परंपरा वहाँ से चली हुई है। और क्यों? क्योंकि सर्वज्ञ बीजम, परमात्मा सर्वज्ञता का मूल है, जानकारी का मूल है, सारी जानकारी का स्रोत वहीं से निकलता है। इसलिए इस श्लोक का अर्थ तो हम समझते भी हैं, समझेंगे भी आगे, लेकिन उससे पहले प्रकरण अनुसार यह समझ लेना आवश्यक है कि ये सारे विचार कहीं एक स्थान से प्रवाहित हो रहे हैं, ऐसा पता लगता है, क्योंकि ये विचार आपको यहाँ भी मिला, गीता में भी मिला और अन्य स्थानों पर भी मिलेगा। अभी आप देखेंगे जब नीति ग्रंथों को पढ़ेंगे, नीति ग्रंथों में भी आपको इस तरह के श्लोक मिलेंगे। तो विचारों का जो प्रवाह है वो परमेश्वर रूपी अक्षर से, जिसे ओम नाम दिया गया, जिसे परम कहा गया, जिसे ब्रह्म कहा गया, बस वहीं से प्रवाहित हो रहा है। और वही ब्रह्म हमारी मृत्यु नाम की बीमारी का, समस्या का इलाज है। इस इलाज को, इस औषधि को जितना जितना लेते जाएँगे उतना उतना अमृतत्व की ओर बढ़ते जाएँगे। इस अठारहवें श्लोक का अर्थ क्या है ये हम कल देखेंगे। आज के लिए इतना ही।